हेलो दोस्तो, आज की इस वीडियो में मैं आपको स्वीडन की पब्लिक ट्रांसपोर्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ और आपको बताता चलूँ के मैं चुक्के स्टाकॉम काउंटी में रहता हूँ लेकिन स्टाकॉम सिटी में जाने के लिए मुझे आलमोस 30 तो 40 मिनट लग जाते हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे और अगर मैं बाइकार जाता हूँ तो 15 तो 20 मिनट लग जाते हैं आपकी इंफर्मेशन के लिए आपको बताता चलूँ के स्टाकॉम काउंटी के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट रन करता है उसे SL कहते हैं और साथ साथ आपको यह भी बताता चलूँगा के यहाँ पे जो लांग डिस्टन्स ट्रेंड है उसे SJ.SC या SJ की अप्लिकेशन से आप लांग डिस्टन्स टिकेट भी बाइ कर सकते हैं तो आज ही हम सारा प्रॉस्टे देखेंगे किस तरह से आप टिकेट भाइ कर सकते हैं SL से डिस्काउंट रेट्स क्या है उसमें कौन-कौन अलिजिबल है डिस्काउंट हासिल करने के लिए एज लिमिट क्या है स्टूडन्ट के लिए क्या प्राइसिस है तो आज हम सारा कुछ देखेंगे अभी मैं स्टॉप की तरफ जा रहा हूं तो आपको सासा बताता हूं कि SL से आप कैसे टिकट्स परचेज कर सकते है और इसके रेट्स क्या है आज स्टॉकम चलते हैं और आपको स्टॉकम का विजट भी करवाता हूं नर्मली मेरे पास गाड़ी होती है तो मैं गाड़ी ही यूज़ करता हूँ आज पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे चलते हैं इसलिए मैं SL कार्ड नहीं रखता और जब भी कभी यूज़ करना पड़ जाए तो मैं SL एप्लिकेशन से टिकेट बाय कर लेता हूँ और उससे ही पड़ जाती है क्योंकि मैंने वन टाइम उसे यूज़ करना होता है अदर्वाइस जो मतली कार्ड है वो 970 स्वीडिश क्रोन का पड़ता है तो मेरे लिए कासली पड़ जाता है आपको यह भी बताते हैं कि आप डिसकाउंट कैसे अवेल कर सकते हैं एक नार्मल एडेल के लिए प्राइस क्या है स्टूडन के लिए प्राइस क्या है अंडर्ट प्विंटी इयर एज के लोगों के लिए क्या प्राइस है और अबव 65 यर ओल लोगों के लिए क्या प्राइस है तो आज की इस वीडियो में यह सारी मालूमात देखते हैं और आपके साथ शेयर करते ह जी तो दोस्तों सबसे पहले तो अगर आप Android यूजर हैं तो Google Play Store से या Apple Store से SL और SJ की एप्लिकेशन को डाउनलोड कर लें सबसे पहले मैं SL को देखता हूँ चुकि SL मेरे पास already downloaded है तो इसे मैंने open कर दिया मैं नीचे इसके bottom पे देखता हूँ तो मेरे पास तीन option है travel, tickets and more के मैं tickets पे जाता हूँ तो यहाँ पे देखते हैं कि buy tickets to app और SL card मैंने यहाँ पे click कर दिया तो मेरे पास यह तीन option आप देख सकते हैं कि क्या क्या आ गए है adult, discounted and group हम one by one देखते हैं इनको adult के लिए जो single ticket है वो 39 Swedish crown की है similarly जो one month ticket है वो 970 Swedish crown की है एक adult के लिए यह single ticket को मैं थोड़ा से explain कर देता हूँ कि यह single ticket जो है वो 75 minute तक active रहती है और 75 minute के बाद यह expire हो जाती है अगर तो आपका कोई short काम है किसी भी जगा पे तो आप within 75 minute करके वापिस भी आ सकते हैं so it's a good advantage कि आप single ticket को आप efficiently use कर सकते हैं अगर आपका कोई short task है तो आप उसे accomplish करके वापिस भी आ सकते हैं now comes के discounted rate क्या है discounted पर अगर हम देखते हैं तो 26 Swedish crown की single ticket पढ़ती है और similarly जो one month ticket है वो 650 Swedish crown की पढ़ती है जी तो दोस्तों यहाँ पे question आता है कि इस discount को कौन कौन avail कर सकता है सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूंगा students की जिनके पास student card है या जिनोंने अपने आपको miss not जो application है वहाँ पे registered करवाया हुआ है और उनके पास proof of registration है तो वो ये avail कर सकते हैं similarly वो लोग जो under 20 year age हैं उनको भी ये discount available होता है और इसी तरह से वो लोग जो 65 above हैं उनको भी ये discount available होता है now comes के हम SJ से कैसे long distance ticket buy कर सकते हैं तो इसके लिए हम SJ की application पे चले जाते हैं SJ से हमने यहाँ पे click किया तो मैं देखता हूँ के मुझे यत्टिबोरी जाना है तो यत्टिबोरी मैंने click कर दिया now comes के कहां से जाना है तो मैं Stockholm Central कर लेता हूँ और मुझे अगर एक ही adult के लिए करनी है तो that's okay मैं add भी कर सकता हूँ let's say के मैं जो single adult के लिए करनी है तो मैंने यहाँ पे एक adult कर दिया इसकी आगे से वो detail मांग रहा है मैं search option पे जाता हूँ के क्या क्या departure time है और इसकी rates क्या है यहाँ पे देखते हैं कि एक जो economy class की ticket है वो 295 Swedish con की पढ़ रही है जो के train जा रही है 2 बच के 14 मिनट पे इसी तरह से अगर हम थोड़ा सा late देखे हैं तो 2 बच के 34 मिनट पे एक train जा रही है जो के 515 Swedish con कास कर रही है तो आप देख सकते हैं कि almost almost आप 80% जो price है उसमें reduction देख रहे हैं तो आप ने जब भी इसको buy करना है तो आप इसको बड़े so समझ के कीजिएगा थोड़ा सा plan करके देखें तापके आपके पास जो discounted rate मिल जाएं आपको यह देखें बहुत सारे price differences हैं तो यहां पे मैंने आप 22nd March का देखा है तो एक 295 की ticket मिल रही है और एक जो है वो 589 Swedish Cown की भी मिल रही है तो there is a huge difference तो आप इसको plan करके S-J से भी ticket buy कर सकते हैं तो यह S-J का आपको मैंने बता दिया यह बताना बहुत ज़रूरी था बास लोग confuse होते हैं कि S-J किस को run करता है और S-L किस के लिए use होता है तो S-J मैं आपको एक दवा फिर बता दू कि long distance train के लिए use होता है और इसी तरह से जो S-L है वो short distance यानि Stockholm county में ही use होता है जी तो दोस्तों यह बताना जरूरी था के जो S-L है वो Stockholm county में ही work करती है ना के औरलांडा या उपसाला के लिए उपसाला जो के Stockholm के nearby county है वहाँ पे जो transport है उसको ul.sc रन करता है और उसकी application ul है आप उसको download करके वहाँ की ticket buy कर सकते हैं एक चीज़ याद रखिएगा के जब भी आपने औरलांडा या उपसाला ट्रैवल करना है तो आपको एक extra ticket buy करना पड़ेगी तो दोस्तों आपको बताता चलूं के स्वीडन में bus stop कुछ इस तरह के होते है ये एक bus stop है और दूसरी तरफ ये है ये देखें similar to जैसे हमारे हाँ metro bus है और उसके लिए एक special track बना दिया गया है ये similar bus है लेकिन इसके लिए कोई special track नहीं है वो ही usual road पे ये चलेगी तो इसके अंदर का view भी मैं आपको दिखाता हूँ अबी मैं बस पे ही बैठने वाला हूँ इससे पहले मैं आपको इसका station के बारे में कुछ बता दो ये देखिए ये इस bus का number है और ये इसकी detail लेकिए है Monday to Friday weekend का जो Sunday and Saturday है उसके लिए अलग से schedule है तो ये देखिए Monday यहाँ पे hours लेकिए हुए तो ये आगे minutes है like 5 बच के 41 मिनट पे एक bus आएगी then 56 मिनट पे आएगी similarly अगर हम यहाँ पे जाए तो 2 बच के 11 मिनट पे then 2 बच के 26 मिनट पे फिर 41 मिनट पे इस तरह से ये bus आएगी ये night पे जो bus चलती है ये उसका number है तो ये उसकी detail है like 12 बच के सुबह 5 बच बच तक ये bus आती है और ये उसकी timing लिखी हुई है तो 24 बच 7 यहाँ पे public transport चलती है ये देखें digitally भी information है कि इतनी देर में ये bus आ रही है like 7 मिनट में दांद्रिक हुक खुस इस एरिया का नाम है यहाँ पे ये bus जाएगी तो ये 7 मिनट में आ रही है तो दो बच के 42 मिनट पे आएगी तो ये इस तरह से ये bus stop है और तमाम information यहाँ पे दी गई होती है जी तो दोस्तों मैं अभी bus station पे कड़ा हूँ और bus का इंतजार कर रहा हूँ और ये bus जो है वो सोलंतूना सेंट्रम की तरफ जाएगी यह मैं आपको दिखाता हूँ जी यह सोलंतूना सेंट्रम की तरफ जाएगी तीन मिनट में यह दो मिनट में आ गया है दो मिनट में यह आने वाली है चले अभी बस आने वाली है तो मैं बस में बैट के आगे बात करता हूँ Friends, अभी मैं बस में सवार हो गया हूँ और ये बस अभी एक ने स्टॉप के लिए रुखने वाली है Meanwhile, मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे हर bus में हर seat पे एक stop का button होता है और अगर आपने गाड़ी से उतरना है तो आपने इस stop के button को प्रेस करना है और यह signal bus driver तक पहुंच जाता है और जो ही next stop आता है तो वो आपको गाड़ी से उतरने या bus से उतरने का मौका देता है और वहाँ से अगर किसी ने सवार होना है तो वो सवार भी हो सकता है एक चीज़ को मदे नज़र रखिएगा कि आपने stop को miss नहीं करना otherwise आपको दुबारा से नए stop के लिए stop का button प्रेस करना होगा तब जा कि bus driver आपके लिए bus को रोकेगा it can be possible कि driver जो है वो end तक चला जाए और meanwhile किसी ने भी किसी stop पे ना उतरना हो तो आपके लिए problem हो सकती है तो आपने vigilant रहना है आप अपने stop को miss ना कीजिएगा दोस्तो मेरा station आने वाला है मैं अभी stop को प्रेस कर दूँगा और ये signal bus driver तक पहुँच आएगा और चुही stop आता है तो वो मेरे लिए इस bus को रोक देगा यहाँ पे mostly लोग उतरेंगे चुकि ये एक बड़ा station है जब मैं नीचे उतरता हूँ तो मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से जी तो ये station आ गया है मैं आप नीचे उतरने लगा हूँ और ये मैं नीचे आ गया आप देख सकते हैं कि काफी ज़्यदा लोग इस bus से उतर रहे है अच्छा यहाँ पे पैदल चलने के लिए आपको zebra crossing ही लेना पड़ेगी otherwise आप usual road पे नहीं चल सकते हैं ये rules के against है ये सोलंतुना station है जई बहुत सारी busses बहुत ज़्यदा station है यहाँ पे बहुत ज़्यदा routes के लिए यहाँ से busses जाती है मुझे road की दूसरी तरफ से commuter train लेनी है जो कि Stockholm City की तरफ जाएगी तो चलते हैं दूसरी तरफ जीद वीवर्स ये यहाँ का station है जहाँ से आप in होंगे मेरे पस SL application में ticket है तो वो मैं scan करूँगा तो उससे मैं इंटर हो जाएगा यह मैं station में आगया हूँ और मुझे यह बरी train लेनी है Stockholm City वाया Stockholm City जाएगी वन मिनिट में आरही है यह basically सौदतेलिय सेंट्रम की तरफ जाएगी तो मैं इस train पर बैटन गाँ दोस्तो मेरी train आ गई है इस train के हर gate पर एक button है अगर तो वो green है तो आप उसको प्रेस करेंगे तो आप इंटर हो जाएगे वो gate open हो जाएगा otherwise mostly जो ही stop पर आती है train तो इसके gate आटोमेटिकली open हो जाते है यह ट्रेन का कुछ अंदरोनी व्यू है आप देख सकते है सोद तेली सेंट्रम की तरफ यह जाएगी वाया स्कॉकंग सिटी अचा है यहां पर अगर आपने मेट्रो लेनी है तो उसके लिए भी वे आउट बताया गया है यहां पर डिवाइड किया गया है मेट्रो को ब्लू लाइन में रेड लाइन में और ग्रीन लाइन जी तो दोस्तों अभी मैं स्टॉकंप सिटी में आ चुका हूं यहीं पर मुझे आना था मुझे कुछ काम है आपको दिखाता हूं यह कुछ इंफ्रमेशन है रिगार्डिंग कम्यूटर ट्रेन किस किस टाइम पर कहां कहां पर यह कम्यूटर ट्रेन जा रही है तो बढ़ते हैं आगे अभी मैं उपर की तरफ जा रहा हूं शहर की तरफ यह स्टॉकम टी सेंट्राल जो कि स्वीडन का सबसे बड़ा स्टेशन है इसकी ब्यूटी यह है कि यह सारा अंडरग्राउंड बना हुआ है और उपर अलमोस्ट पूरा स्टॉकम सिटी है इसके उपर यह स्टेशन बना हुआ है दोस्तों अभी मैं एक लेवल अबव आया हूँ इस स्टेशन की ब्यूटी यह है कि यह थ्री लेवल्स पर बना हुआ है अभी आप देख रहे हैं कि एक मेरे सामने एक लेवल है मुझे यहां से उपर जाना है देन एक और लेवल है जिसको मैं क्रॉस करके उपर जाओंगा देन आप में स्टेशन पर जाएंगे जहां पर आप लॉंग डिस्टेंस ट्रेंड को एकसेस कर सकते हैं जो बसिस औरलंडा की तरह जाती हैं उनको एकसेस कर सकते हैं इसी तरह से लॉंग डिस्टेंस बसिस को एकसेस कर सकते हैं और सिमिलरली अगर आपने सब्वे यूज कर आप वहां पे भी जा सकते हैं, कैफे हैं, बहुत बड़ी मार्केट है इस स्टेशन में और यह सारा अंडर ग्राउंड है, अभी तक जो हम जा रहे हैं, पूरा स्टॉकम सिटी इसके उपर बिल्ट है, यह बहुत स्टेट अफ दा आर्ट स्टेशन है, इनसान हिरान होके रह है, कि इस तरह का स्टेशन कैसे बना, और हमारे मुमालिक में यह क्यों नहीं है, इस तरह की टेकनालोजी, कि हम अपनी अवाम को इस तरह की पबलिक ट्रांसपोर्ट दे सकें, तो देखते हैं, आगे चलते हैं, मैं आपको आगे का व्यू भी दिखाता हूँ, जी तो दोस् अवाम की information के लिए इन्होंने arrangement किया हूए है, जगा जगा पर digitally information screen है, आप वहां से अपने route और अपने train के मतलिक information देख सकते हैं, अगर फिर भी आपको समझ नहीं आती, तो different लोग मौझूद हैं आपकी help के लिए, आप उनको approach कर सकते हैं, और वो English बोल सकते हैं, आपको कि किसी कि hesitation की ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल नहीं हचकचाएं, आप उनसे freely बात करें, वो आपको proper guide करेंगे, और चीज बताता चलू कि मुझे याद आ गया है कि मेरे career के start में, जो मेरे initial days थे, जहां पर मैंने job की है, first job, वो भी आपको दिखाता हूँ, ये वो shop है, जह जो भी इसका manager था, वो इस वक्त नहीं है यहां पर, बस अभी याद आ गया है मज़े, तो मैंने चाहा, आपके साथ share कर देता हूँ, ये एक grocery store गी है यहां पर, अबर आपने shopping करनी है, तो आप यहां से shopping कर सकते हैं, ये announcement हो रही है, अगर आपने long distance train के लिए जाना है, तो के लिए trains आ रही है, अब ये long distance train का schedule आपके साथ share करता हूँ, ये देखें, वेस्ट रोस, याफले, लेंच शॉपिंग, उपसाला, याफले, तो दोस्तों, जैसा कि मैं बता चुका हूँ, कि long distance train के लिए आपने sd application यूज़ करनी है, या sd.se की website से जाकर टिक्ट पर्चे कर सकते हैं, और local, within Stockholm county में आपने SL यूज़ करना है, जो के whole Stockholm को cover करती है, आप commuter train, metro, subway और ferries में यूज़ कर सकते हैं, वो एक ही ticket valid होती है, 74 minutes के लिए, तो आप उससे आना जाना भी कर सकते हैं, it depends के आप कितने fast हैं और आपका काम कितना है, लेकिन एक ticket जो है, वो 74 minute के लि होती है, आप इसको अवेल कर सकते हैं, अगर आपके पास कुछ छोड़ा टास्क है, तो आप विदिन 74 minutes से complete करके वापिस भी जा सकते हैं, अभी मैं आपको main जो station है, उसका view दिखाता हूँ, ये कुछ station इस तरह से है, D-Central, अवेले आपको चान के तरह स्टरों फेस्टरोस आरगहा, विद भी मैं वेलासी स्टरोस, आरगहाँ, ये आपको मैं श्योद्टरोस के वापको अगर, वेस्टरोस आरगहाँ, वे आपको चुछ मालमो, सौदेतेलिय, उपसाला, यावले, इसी तरह से बौल्था, वेस्टरोस, इसी तरह से साला, फालून, फालून वो इलाका है जहां पर मैं पढ़ने आया था, तो यहां पर मेरी यूनिवस्टी है, यह एक अलग से काउंटी में है, जो कि दौलाना काउंटी में है, अब मैं आपको सेंट्र स्टेशन से बाहर का व्यू दिखाता हूँ, तो चलते हैं बाहर की तरफ, मैं अभी बाहर निकल रहा हूँ, यह जी स्टॉक्वम सिटी आ गया, और यह सेंटर स्टेशन, जो कि स्टॉडन का सबसे बड़ा ट्रेइन स्टेशन है, यहां से ट्रेइन जो हैं, वो डिफरंट एरियास में जाती हैं, लांग डिस्टंस भी, लोकल भी, और्लैंडा में भी जाती हैं, यह स्वीडन का सबसे बड़ा स्टेशन है, आप देख सकते हैं यह सारा अंडरग्राउंड है और उपर सारा शहर है बड़ा अच्छा प्लान हुआ हुआ है अकल धंग रह जाती है कि कैसे इन्होंने यह स्टेबिश किया हुआ है बहुत प्यारा व्यू है यह बाहर से वाओ, अमेजिंग फोड़ा साप तो इदर का व्यू दिखाता हूँ यह बहुत पुरानी बिल्डिंग है जीद होगे तो आपने जेबरा क्रॉसिंग क्रॉस करनी है तो यह देखिए यहां पर आपने टर्च करना है तो आपके लिए सिग्नल उपन हो जाएगा तो आप क्रॉस कर सकते हैं रोड को अदरवाइस ना कीजिएगा यह ड्रेंजरिस है यहां पर पेडिस्ट्रियंट के लिए भी इसी तरह से सिग्नल को फॉलो करना बहुत जरूरी है अदरवाइस ना कोई एक्सिडेंट हो गया तो आप उसके जिमादार खुद होंगे काडी वाला यह क्लेम कर सकता है कि आपका सिग्नल पन यह पॉचनेटली मुझे सिग्नल ग्रीन मिल गया है तो मैं यह देखें पेडिस्ट्रियंट के लिए यह साइन है तो मैं आगे निकल सकता हूँ यह लॉंग दिस्ट्रस प्रीन यह प्यारा सा भी हुए जही स्टॉक्हाम का यह अभी कुछी दिन हुए है दो दिन हुए है गालवन के यह मेल्ट हुई है अदर्वाइस यह आइस बनी हुई थी ब्यूटिफुल स्टॉक्हाइब यह प्रेडिस्ट्रियंट के लिए यह साइड है और साइक्लिन के लिए वो ड्राइग है तो आप मिक्स नहीं कर सकते हैं पेडिस्ट्रियंट पेडिस्ट्रियंट ट्रैक पे चलेंगे और साइक्लिंग बाले अपने ट्रैक पे चलेंगे जैसा कि बता रहा था कि अभी दो दिन हुए है आइस मेल्ट हुई है तो इस सेरिया में अभी तक मेल्ट नहीं हुई यह देखें यह रेलवे का मैप है तमाम ट्रेंज का किस तरह से किस तरह जा रही हैं ट्रेंज क्या क्या कलर्स और किस डायरेक्शन में जा रहे हैं आप डीटेल में लिखी हुई है मैं आप एक एक तो नहीं बता सकता लेकिन य सब्वे जा रही है यह नोश्पोरी की तरफ जा रही है और यह ड्रेट लाइन है उन्हें बताया कि यह नोश्पोरी की तरफ जा रही है थर्टी नमबर आप देख सकते हैं नोश्पोरी है और यह रास्ते से गुजरते हुए अलबी की तरफ जाएगी अपने ट्रैक पर खड़ी है और जो ही इसका टाइम होगा तो इसमें यहां से रवाना हो जाना है यह देखे कितना प्यारा सा स्टेशन बना हुए इस तरह से रवाज आज की वीडियो यही पर हतम करते हैं फिर मुलाकात होती है एक नई वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जितनी चीजे मैंने अपने चैनल की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है उन सब चीजों को कवर करूँ और वक्तन फ़क्तन डिफरन टॉपिक्स पे वीडियो बनाता में याद रखिएगा फिर मुलाकात होती है एक नई वीडियो के साथ